नमस्कार, Gorakhpur Live देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं नीतीश गुप्ता। इस समय हमारे साथ मौजूद हैं हमेशा ही चर्चा में बने रहने वाले स्वामी ओम जी। वही स्वामी ओम जी जो बिग बॉस बिग बॉस में प्रतिभागी भी रहे हैं। आज हम उनसे तमाम चीज़ें जानेंगे कि बिग बॉस जो आप टीवी पे देखते हैं, अब तो खैर ये सीज़न खत्म हो गया है, सिद्धार्थ शुक्ला विनर हो गए हैं। हम जानेंगे कि क्या वो बिग बॉस फिक्स्ड रहता है, क्योंकि ये उसमें पार्ट लिए हुए हैं, तमाम विवादों में रहे हैं, चर्चाओं में रहे हैं। सबसे पहले स्वागत है बाबा हमारे चैनल में आपका।
मैं एक तो सबसे पहले अपने सभी ग्लोबल व्यूअर्स को मैं ये निवेदन करना चाहता हूँ कि आपका जो Gorakhpur Live चैनल है, इसको करोड़ों के तादाद में सब्सक्राइब करें ताकि ये ग्लोबल नेशनल टीवी चैनल बन सके, क्योंकि आप राष्ट्रवादी हैं। और गोरखपुर तो मेरा कर्मस्थल है, क्योंकि गोरक्षपीठ में महंत अवैद्यनाथ जी थे, मेरे बहुत अच्छे मित्र थे। ये हमारे बहुत प्रिय हैं yogi adityanath जी, जिनको कट्टर हिंदू बनाने में मेरा और महंत अवैद्यनाथ जी का बहुत बड़ा योगदान रहा। और आप ये देखिए कि yogi adityanath जी को चीफ मिनिस्टर बनाने के लिए ही मैं तीस दिसंबर 2016 को सलमान खान को पीट करके मैं आ गया था।
हम्म, हम्म, हम्म।
असली मकसद था, उस वक्त इलेक्शन चल रहा था और मैंने yogi adityanath जी को, नरेंद्र modi जी को मैंने वादा किया था कि यदि मुझे किसको, किसी को पीट करके भी निकलना पड़े, क्योंकि जिस वक्त मैं गया था उस वक्त इलेक्शन अनाउंस नहीं हुआ था, तो मेरे अंदर बिग बॉस के घर में जाने के बाद इलेक्शन अनाउंस हुआ था। तो BJP के लिए कैंपेनिंग करने के लिए और हिंदू द्रोहियों को सत्ताविहीन करने के लिए मैं सलमान खान को पीट करके मैं बाहर आ गया था। उसके बाद मैंने ज़बरदस्त मैंने कैंपेनिंग की, जिसका रिजल्ट आप लोगों ने देखा कि किस तरह से 2017 के इलेक्शन में कितने बहुमत से भाजपा सत्तासीन हुई। और मेरा ये प्रयास है, हालांकि उस वक्त नरेंद्र modi जी उसको चीफ मिनिस्टर नहीं बनाना चाहते थे, yogi adityanath जी को अमेरिका भेज रहे थे, तो मैंने जिद कर दिया। मैंने उनको ये कहा कि भाई ये नहीं हो सकता, मैं बिग बॉस का बलिदान दे करके आया हुआ हूँ इनको चीफ मिनिस्टर बनाने के लिए, और आप इस तरह से करेंगे तो मैं भाजपा के मैं टुकड़े टुकड़े कर दूंगा।
यानी योगी को CM आपने बनाया।
मेरा उसमें योगदान रहा, उनका मेहनत और उनका भाग्य भी रहा, लेकिन मेरा उसमें बहुत बड़ा योगदान रहा। योगी को CM बनाने के लिए ही मैं बिग बॉस में सलमान खान को पीट करके बाहर आया था, क्योंकि मुझे कैंपेनिंग करना था। मेरी कैंपेनिंग बहुत हार्ड होती है।